इंदौर नगर निगम शहर में चेंबरों की सफाई के लिए अब कर्मचारियों को अंदर नहीं उतारेगा, बल्कि अब रोबोट चेंबर साफ करेंगे। जी हां, नगर निगम ये अनूठा प्रयोग करने जा रहा है। देखिए इस खास रिपोर्ट में। स्वच्छता में तीन बार हैट्रिक लगा चुका इंदौर साफ सफाई के मामले में नित नए उपकरण एवं उपयोग करता आया है। इसी क्रम में अब इंदौर में चैम्बरों की सफाई के लिए निगम कर्मियों को नहीं उतरना पड़ेगा। गौरतलब है कि पिछले वर्ष चैम्बर सफाई के दौरान निकलने वाली गैस के कारण दो निगम कर्मचारियों की मौत भी हो चुकी है। आने वाले समय में ऐसी दुर्घटना ना हो, इस हेतु इंदौर नगर निगम अब चेंबर की सफाई के लिए रोबोटिक मशीन का उपयोग करेगा। इसके लिए इंदौर नगर निगम को जल्द ही 10 रोबोटिक मशीन मिलने वाली है। इससे चेंबरों की सफाई आसान हो जाएगी। निगमायुक्त आशीष सिंह ने बताया कि नगर निगम को जल्द ही 10 रोबोटिक मशीन मिलने वाली है। इससे चैम्बरों की सफाई आसान हो जाएगी।
क्योंकि बीपीसीएल ने हमसे संपर्क किया था और उन्होंने हमको ये ऑफर दिया था कि वो 10 रोबोट फ्री में देना चाहते हैं और आगे इस संख्या को बढ़ाएंगे भी। अगर हम लोग 10% पैसा नगर निगम मिला देता है और 90% पैसा वो लोग देने को तैयार है, तो मुझे लगता है बहुत अच्छी चीज़ है। सीएसआर में हमको इतना पैसा ढाई तीन करोड़ का मिलेगा कम से कम। हम लोगों ने इसके लिए सहमति जताई है। बीपीसीएल के फॉर्मल एक तरीके से हम लोगों को सहमति का इंतज़ार है। जैसे ही फॉर्मल सहमति मिलेगी वैसे इस पर आगे हम लोग काम चालू करें। देखिए, रोबोटिक मशीन चैम्बर्स में अभी जो वैसे तो हम लोग जो है जो हमारी जेट प्रेशर मशीन्स है या सकर मशीन्स है उनसे काम करते हैं, लेकिन कहीं कहीं पर देखा जाता है कि वहाँ पर मशीनें काम नहीं करती हैं, वहाँ पर हमको मैनुअल एंट्री करनी पड़ती है। उसके लिए हालांकि हम लोग पूरी ध्यान रखते हैं, पर्याप्त रूप से जितना पीपीई और उपकरण होते हैं वो सब पहन के लोग उतरते हैं, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि ह्यूमन इंटरवेंशन हम लोगों को पूरी तरीके से बंद कर देना चाहिए। वहाँ पर ही मशीनें काम आएंगी। किसी भी व्यक्ति को उसके बाद चैम्बर में उतारने की आवश्यकता हमको नहीं पड़ेगी इन मशीनों के आने के बाद।
कंपनी से सीएसआर एक्टिविटी के तहत कर रही है। इसमें कहा गया है कि 10% राशि निगम को देनी है, बाकी पूरी राशि कंपनी द्वारा भुगती जाएगी। 10 रोबोटिक मशीनें मिलने से चैम्बरों की सफाई आसान हो जाएगी। निगम कोशिश करेगा कि अब सभी चैम्बरों की सफाई ऐसी ही की जाए। Bureau report, MP news, Indore.